junk food दो तरह का होता है। एक है नमकीन junk food, जैसे चिप्स, burger, पिज्ज़ा, पानी पूरी, samosa आदि। मीठे junk food में icecream, chocolate, केक, मिठाई आदि शामिल है। ये विभिन्न प्रकार के junk food है, लोग इसके आदी है और इसे खाना बंद नहीं कर सकते। सिर्फ एक निवाला खाकर इंसान कभी रुक नहीं सकता। सड़क पर चलते समय हम कुछ न कुछ junk food खा लेते हैं। जब ऐसी वस्तुओं की अवस्था की ओर इशारा किया जाता है तो लोग कहते हैं कि वे अपनी लालसा को नियंत्रित नहीं कर सकते। आप इसे कभी-कभार खाना ठीक समझ सकते हैं। हालांकि यह हृदय संबंधी बीमारियों, stroke, मधुमेह आदि जैसी कई स्वास्थ्य समस्याओं का कारण बन सकता है। सौभाग्य से ISH News अब इन junk food के कुछ स्वादिष्ट स्वस्थ विकल्प साझा करेगा। मैं आपको बताता हूँ। समोसे बहुत स्वादिष्ट होते हैं और जब वे गर्म और कुरकुरे होते हैं तो हम उन्हें खाने से खुद को रोक नहीं पाते हैं। हालांकि वे तेलिया होते हैं और मैदा का उपयोग करके आटा बनाया जाता है जो स्वास्थ्य के लिए अच्छा नहीं होता है। इसके बजाय आप हरे मूंग को भिगोकर प्याज डालकर स्वादिष्ट सलाद बना सकते हैं। ये स्वादिष्ट और बहुत पौष्टिक होते हैं। हम में से कई लोग चिप्स का एक पैकेट सिर्फ दस रुपए में खरीदते और खाते हैं। हालांकि ये सेहत के लिए ठीक नहीं है क्योंकि इसमें बहुत सारा तेल और नमक होता है। methi khakhra एक अच्छा विकल्प है और यह बहुत स्वस्थ भी है। आप में से कई लोग energy बनाने के लिए energy drink पीते हैं। हालांकि यह बहुत अस्वास्थ्यकर है क्योंकि इसमें बहुत अधिक चीनी होती है। इसके बजाय आप कुछ पुदीने के साथ नींबू का पानी पीने की कोशिश कर सकते हैं। यह पूरी तरह से प्राकृतिक और बहुत स्वस्थ है। हर कोई chocolate खाना पसंद करता है और उसे खाने के लिए कुछ भी दे सकते हैं। Chocolate की जगह dark chocolate ले जो थोड़ी कड़वी होती है। Dark chocolate fibre, iron, magnesium आदि से भरपूर होती है।
इसका सेवन करना बहुत ही सेहतमंद होता है। अन्य प्रकार की chocolate में चीनी की मात्रा बहुत अधिक होती है और कैविटी, मधुमेह आदि का कारण बन सकता है। Ice cream बेहद अस्वास्थ्यकर होती है, जिससे मधुमेह और अन्य बीमारियाँ होती है। इसके बजाय एक स्वस्थ विकल्प फ्रोजन yogurt है। गुलाब जामुन, पेड़ा, जलेबी आदि जैसी मिठाइयाँ अप्रतिरोध्य। लोग उन्हें खाना बंद नहीं कर सकते। वे अस्वस्थ है और बड़ी स्वास्थ्य समस्याओं के कारण बन सकता है। अगर आपको मिठाई पसंद है तो एक स्वस्थ विकल्प चुनें, खजूर या फल। वे मीठे और पौष्टिक है। अत्यधिक मात्रा में बियर पीने से बियर बेली हो सकती है। इसके बजाय अंगूर से बनी रेड वाइन लें। यह बहुत स्वस्थ है। या फिजी पेय के बजाय गर्म पानी के साथ कुछ विस्की का प्रयास करें क्योंकि उनमें बहुत अधिक चीनी होती है। गर्म पानी एक स्वस्थ विकल्प है। पेय के साथ खाए जाने वाला फिंगर food बहुत तेलिया और अस्वास्थ्यकर हो सकता है। इसके बजाय सलाद खाएँ, जैसे खीरा, गाजर आदि। यह एक बहुत ही स्वस्थ है। सुनिश्चित करें कि आप अधिक मात्रा में शराब न पिए, लिमिट में पिए, सेहत का ध्यान रखें। याद रखें, लोग कभी भी पिज्जा खाने के लिए तैयार है, वे कभी ना नहीं कहेंगे। लेकिन क्योंकि वे अस्वास्थ्यकर है, पीटा पॉकेट्स खाएँ, जिसमें कई सब्जियाँ भरी हुई होती है। ये बहुत स्वस्थ है। केक भी बेहद अप्रतिरोध्य है। केले का ब्रेड खाने की कोशिश करें, जो बहुत स्वस्थ होता है। मैंने अब आपको विभिन्न junk food के नौ स्वस्थ विकल्पों के बारे में बताया है। इसे ज़रूर आजमाएँ और अपने स्वास्थ्य की देखभाल करना न भूलें।